इस वीडियो में हिंदी वर्णमाला के प्रश्न को देखेंगे। ये हिंदी वर्णमाला का दूसरा पार्ट है। पहला पार्ट को आप लोग मेरे चैनल में जाकर देख लेना। तो देखिए, आपका प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक स्वर नहीं है? इनमें से कौन सा स्वर नहीं है? तो र स्वर नहीं है। दूसरा प्रश्न, उच्चारण स्थान की दृष्टि से हिंदी के अ और आ स्वर है, तो इसका उत्तर है कंठ्य। अगला प्रश्न, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो इसका उत्तर है कंठ। अगला प्रश्न, निम्न में कंठ वर्ण कौन सा है? तो इसका उत्तर है अ। अगला प्रश्न, निम्न में कंठ्य वर्ण है, तो इसका उत्तर है आ, ह और विसर्ग। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी है? तो इसका उत्तर है क और ख। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से हिंदी की कंठ ध्वनि है, तो इसका उत्तर है ख। अगला प्रश्न, च, छ, ज, झ, ज का उच्चारण स्थान होता है, तो तालु, इसका उत्तर तालु से होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित व्यंजनों में से कौन से व्यंजन का उच्चारण तालु से होता है? तो इसका उत्तर है छ। छ का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? तालु से होता है। अगला प्रश्न, स का उच्चारण स्थान है, तो स का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? तालु से होता है। इसका उत्तर है तालु। अगला प्रश्न, स ध्वनि का उच्चारण स्थान है, तो इसका उत्तर है तालु। अगला प्रश्न, निम्न में से तालव्य ध्वनि है, तो इसका उत्तर है स। अगला प्रश्न, च वर्ग ध्वनियाँ किस वर्ग में आती है? तो इसका उत्तर है तालव्य। अगला प्रश्न, ई ई च छ ज झ य आदि का उच्चारण स्थान किससे होता है? तो इसका उत्तर है तालव्य से। अगला प्रश्न, किस व्यंजन का उच्चारण स्थान तालव्य है? तो इसका उत्तर है झ। अगला प्रश्न, उच्चारण स्थान के आधार पर ज व्यंजन है, तो इसका उत्तर है तालव्य। अगला प्रश्न, य का उच्चारण स्थान है, तो इसका उत्तर है तालु। अगला प्रश्न, हिंदी की स ध्वनि है, तो इसका उत्तर है तालव्य। अगला प्रश्न, ड का उच्चारण स्थान होता है, उत्तर है मूर्धन्य।
अगला प्रश्न, ट वर्ग का उच्चारण, ट वर्ग का उच्चारण स्थान है, तो इसका उत्तर है मूर्धा। अगला प्रश्न, हिंदी की मूर्धन्य ध्वनियां हैं, तो इसका उत्तर है ट, ठ, ड, ढ। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन मूर्धन्य ध्वनि नहीं है? तो इसका उत्तर है ढ, जो कि उत्क्षिप्त व्यंजन कहलाते हैं। ठीक है। अगला प्रश्न, ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन हैं? तो इसका उत्तर है मूर्धन्य। अगला प्रश्न, उच्चारण स्थान की दृष्टि से कौन सा विकल्प शुद्ध है? तो स दंत्य है, अतः यही उत्तर सही है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, त वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण स्थान है, इसका उत्तर है दंत्य। अगला प्रश्न, ह किस वर्ग का व्यंजन है? तो इसका उत्तर है दंत्य। अगला प्रश्न, ट का उच्चारण स्थान होता है, तो इसका उत्तर है दंत से। अगला प्रश्न, निम्न में से दंत्य वर्ण है, तो इसका उत्तर है त। अगला प्रश्न, द ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है, इसका उत्तर है दंत्य। अगला प्रश्न, निम्न में से दंत्य ध्वनि है, तो इसका उत्तर है ल। अगला प्रश्न, जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? इसका उत्तर है दंत्य। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से दंत्य ध्वनि है, तो इसका उत्तर है त। अगला प्रश्न, प, फ, ब, भ, म व्यंजन होते हैं, इसका उत्तर है ओष्ठ्य। अगला प्रश्न, निम्न में ओष्ठ्य वर्ण कौन सा है? इसका उत्तर है उ। अगला प्रश्न, हिंदी की ओष्ठ्य व्यंजन ध्वनि है, इसका उत्तर है भ। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में ओष्ठ्य ध्वनि नहीं है, तो इसका उत्तर है च। च में ओष्ठ्य ध्वनि नहीं है, बाकी प, भ, म में ओष्ठ्य ध्वनि है। अगला प्रश्न, हिंदी की ब ध्वनि है, तो इसका उत्तर है ओष्ठ्य ध्वनि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अंतःस्थ व्यंजन है? तो इसका उत्तर है ल। अगला प्रश्न, इनमें से अंतःस्थ वर्ण है, तो इसका उत्तर है व।
अगला प्रश्न, इनमें से कौन सी ध्वनि अंतःस्थ नहीं है? तो इसका उत्तर है ब, बाकी ऑप्शन अंतःस्थ व्यंजन है। अगला प्रश्न, निम्न में अर्धस्वर कहलाता है, इसका उत्तर है या। या को क्या कहते हैं? अर्धस्वर। अगला प्रश्न, सही कथन चुनिए। या और व ध्वनियां अर्धस्वर कहलाती है, यही ऑप्शन करेक्ट है, यही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अंतःस्थ व्यंजन है, ऑप्शन नंबर बी या व र। आपका अगला प्रश्न, अर्धस्वर है तो या और व को क्या कहते हैं? अर्धस्वर। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी या। अगला प्रश्न, हिंदी वर्णमाला में अंतःस्थ व्यंजन कौन से है? ऑप्शन नंबर यहाँ पर उल्टा लिखा गया है ऑप्शन, परंतु ये सी होगा, य र ल व को अंतःस्थ व्यंजन कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्न में अंतःस्थ अंतःस्थ व्यंजन है तो वह इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है? तो इसका उत्तर है या। अगला प्रश्न आपका, य र ल व किस प्रकार के व्यंजन है? तो अंतःस्थ व्यंजन है। आपका अगला प्रश्न, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से है? तो ऑप्शन नंबर डी स, स और ह को क्या कहा जाता है? ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न को नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।